What's up everyone, this is me Jazz and welcome to my channel Jazz Life. So English हुई काफ़ी है, वापस आ जाते हैं अपनी हिंदी पे। सो गाइज, आज इस वीडियो में मैं benchmark test करने वाला हूँ अपने सिस्टम का, जो कि मैंने लिया था एक साल पहले। सारी की सारी जो भी यहाँ पे स्पेसिफिकेशंस हैं आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। एक वीडियो मैंने बनाया था जो मैंने अपलोड किया था 14 अगस्त को, वहाँ पे जब ये मैंने परचेज़ करा था और जब सामान लेकर आया था, सो तब की वो वीडियो है। कार्ड में लिंक मिल जाएगा, अगर इंटरेस्टेड हो सो चेक कर सकते हो। लेकिन जब मैंने ये परचेज़ किया था सो सारा सामान परचेज़ एक साथ नहीं किया था, थोड़े टाइम के बाद मैंने उसमें और चीज़ें ली थी, थोड़े टाइम के बाद कुछ और, सो ऐसे धीरे धीरे भी मैंने अपग्रेड किया था। सो सारी की सारी जो स्पेसिफिकेशंस हैं आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। सो एक साल हो चुका है, अब देखते हैं जो मेरा Intel i9 9900K है वो कैसा चल रहा है एक साल के बाद। सो चलते हैं computer स्क्रीन पे। सो ये है, हमने क्रोम खोला हुआ है यहाँ पे, एंड यहाँ पे जल्दी से I think benchmark, PC benchmark यहाँ पे टाइप करते हैं, PC benchmark, और यूज़र benchmark पे मैंने कर रखा है पहले चेक। सो यूज़र benchmark ही हम जाएंगे, PC speed test tool, so free download. यहाँ पे हमें एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी, फिर उसको रन करेंगे, सो हमारा जो benchmark है वो यहाँ पे पता चलेगा हमें। सो ये डाउनलोड हो चुका है, इसको ओपन करते हैं और जल्दी से करते हैं install, run. I think install नहीं है यहाँ पे, ये सिर्फ एप्लीकेशन डाउनलोड करके रन करोगे सो वो सारे benchmarks जो हैं वो आपके लिए कर देगा, सारे के सारे test कर देगा। सो यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा, देखते हैं क्या रहता है। वैसे तो AMD और intel की चलती रहती है लड़ाई, I mean Intel और AMD की तो चलती है वो अलग, लेकिन जो लोग हैं उनकी लड़ाई अलग चलती रहती है कि AMD अच्छा है, intel अच्छा है। यार जिसके पास intel है वो हमेशा यही बोलेगा कि intel अच्छा है, जिसके पास AMD है वो यही बोलेगा कि AMD अच्छा है। भाई मैंने intel लिया है, मेरे हिसाब से AMD भी बेटर है, नहीं AMD भी अच्छा है और intel भी अच्छा है। मैंने intel लिया है तो intel अच्छा है। <laughs> समझ जाओ क्या कहना चाह रहा हूँ। सो, थोड़ा सा टाइम यहाँ पे लगाता है एंड काफ़ी सारी चीज़ें मैंने अपग्रेड करी थी बाद में, मैं धीरे धीरे बता भी देता हूँ आपको साथ में। मैंने अपना जो ग्राफिक कार्ड है वो उस टाइम नहीं लिया था, so graphic card I think मैंने एक दो महीने डेढ़ महीने बाद लिया था, एग्जैक्टली डेट माल, अ, मेरे को मालूम नहीं है, बट उसकी भी अनबॉक्सिंग वीडियो बनाई थी। सो अगर इंटरेस्टेड हो तो कार्ड में लिंक मिल जाएगा, जाके वो भी चेक कर सकते हो। एंड उसके बाद मैंने करीब आठ नौ महीने बाद इसमें RAM और ऐड करी थी। पहले मैंने सिक्सटीन जी बी की एक RAM ली थी, देन उसके आठ नौ महीने बाद मैंने एक RAM इसमें और ऐड कर ली थी। सो अब टोटल है थर्टी टू जी बी की RAM मेरे सिस्टम में। SSD मैंने बाद में एक और अपग्रेड करी थी, पहले वन ट्वेंटी मेरे पास थी, वही मैंने यूज़ कर रहा था। एंड अभी आगे मेरा और प्लान है, और भी चीज़ें इसमें अपग्रेड करूँगा।
सो PC का यार यही फ़ायदा होता है कि अगर आपने PC लिया है ना, PC मैं बोल रहा हूँ, मैक नहीं, PC अगर आपने लिया है सो आप अपग्रेड कर सकते हो। आपने अभी एक बारी पैसा डाला, उसके बाद आगे जाके भी आप अपग्रेड कर सकते हो। ये नहीं है कि आपने जो चीज़ ली वो वैसी ही रहेगी। अगर आप मैक लेते हो तो वहाँ पे ये चीज़ बड़ी प्रॉब्लमेटिक हो जाती है कि मतलब आप कुछ चीज़ उसमें अपग्रेड नहीं कर सकते हो। SSD कर सकते हो, RAM कर सकते हो। RAM का भी कई बार बहुत बार इशू हो जाता है। अब यहाँ पे मेरे पास चार स्लॉट्स हैं, सो थर्टी टू जी बी है, सिक्सटीन जी बी की दो स्टिक्स हैं। मैं चाहूँ तो यहाँ पे थर्टी टू जी बी और ऐड कर सकता हूँ, सिक्सटी फोर जी बी कर सकता हूँ, बट करूँगा नहीं क्योंकि thirty two bit, sorry thirty two bit नहीं, thirty two G B RAM more than enough है, मोर देन इनफ भाई। सो, यहाँ पे test होने ही वाला है, अच्छे तरीके से पूरा ये इसको test करके ही मानेगा एंड आप लोगों को भी पता चल जाएगा कि क्या यूज़ होता है। आई I mean mean, जब आप benchmark करते हो नए सिस्टम पे, अगर आप benchmark करोगे सो वहाँ पे हर चीज़ हमेशा अच्छी ही रहेगी क्योंकि फ्रेश सिस्टम है। लेकिन अगर आप एक साल के बाद करते हो, एक स्टार एक साल यहाँ पे हो चुका है एंड यहाँ पे मैंने विंडोज़ जो पहले बार डाली थी वही डली हुई है एंड उसके बाद जितनी भी अपग्रेड्स हुई हैं कोई इंस्टॉलेशन मेरी चेंज नहीं हुई है, विंडोज़ इंस्टॉलेशन चेंज नहीं हुई है, वही है। सो यहाँ पे हो गया है क्लोज़ और यहाँ पे आई थिंक यहाँ पे ओके, यहाँ पे हमारी PC के आप देख सकते हो क्या benchmark आया है। सो, सबसे पहली चीज़ मैं आपको यहाँ पे एक क्लियर करता हूँ, आपको लग रहा होगा कि मतलब i9 9900K के साथ इन्होंने GTX का 1660 Ti लगाया है। भाई ये क्या चीज़ हो गई, ये तो बॉटल नेक होगा। सो, यहाँ पे मैं गेम्स नहीं ज़्यादा खेलता हूँ, मैं एक चीज़ क्लियर कर दूँ, मेरा इस ग्राफिक कार्ड को लेने का सिर्फ एक ही रीज़न था जो था मेरे को वीडियो रेंडरिंग में ये हेल्प करे। बहुत नहीं हेल्प करता है, थोड़ा बहुत करता है, सो मैंने ले लिया। अब आप कहोगे कि और कोई सस्ता भी ले सकता था, 1660 Ti क्यों लिया? तो भाई मेरा मन आ गया था इस पे, ऑरस का था, सेम ब्रांड का, सो मैंने ले लिया। एंड आप यहाँ पे देख भी सकते हो, watch game play 1660 Ti plus 9600 के, ये आई थिंक i5 है। सो i5 के साथ ये ज़्यादा बेटर रहता है, लेकिन मैंने i9 के साथ लिया था। सो मेरा जो यहाँ पे यूज़ है वो पूरा हो रहा है। एंड आगे चल के अगर मुझे कुछ प्रॉब्लम हुई, गेम्स भी मैंने बड़े-बड़े गेम्स खेलने शुरू कर दिए, सो मैं ग्राफिक कार्ड भी अपग्रेड कर सकता हूँ। सो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे जो मेरा processor है Intel core i9 9900K, वो जो परफॉर्म कर रहा है वो कर रहा है 102%, मतलब कितना मोर है यहाँ पे 50, PC performing as expected fifty fifth, fifty five, fifty fifth percentile. So ये ज़्यादा परफॉर्म कर रहा है। एंड यहाँ पे अबव एक्सपेक्टेशन। तो 78 पोजीशन पे ये आया है, 78% ज़्यादा अच्छे से परफॉर्म कर रहा है। देन आते हैं ग्राफिक कार्ड पे। सो ग्राफिक कार्ड भी काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है, लेकिन यहाँ पे परफॉर्मिंग बिलो पोटेंशियल 77 परसेंटाइल। सो यहाँ पे क्योंकि उन दोनों का जो आई I mean mean, combination है वो एक तरीके से नहीं हुआ, सो इसलिए यहाँ पे ये डाउन हो गया। बट वैसे अगर आप सिर्फ ग्राफिक कार्ड को देखोगे सो यहाँ पे वो अच्छा वर्क कर रहा है, ग्रीन में ही है। देन यहाँ पे जो मैंने SSD लगाई है वो है क्रूशियल की P one three D N V M E P C I M dot two one T B की इसमें SSD, एंड आप देख सकते हो वो भी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है एंड काफ़ी अच्छी SSD है यार, मैं रिकमेंड करूँगा आपको। सारे के सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। देन नेक्स्ट मेरी SSD है जो कि है ए डेटा की S U six fifty four eighty G B and यहाँ पे ये मेरे को कुछ इतनी खास नहीं लगती है इसकी स्पीड्स, बट अभी ये बहुत अच्छा दिखा रही है, performing way above expectation. So लेकिन ये SSD मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा लेने के लिए। देन यहाँ पे एक मैंने लोकल सी SSD लगाई है और आप देख सकते हो यहाँ पे कितनी बेकार परफॉर्म कर रही है वो। और ये वाली जो SSD है ये मैंने वन ट्वेंटी जी बी की लगाई है, S P C C solid state disk, local सी कोई आई थिंक ये है। एंड यहाँ पे सिर्फ मैंने पबजी इंस्टॉल करा हुआ है और कुछ भी नहीं किया हुआ है। एंड ये जैसी इसकी प्राइस थी आई थिंक पंद्रह सौ चौदह सौ रुपये की थी, उसी हिसाब से ये परफॉर्म भी कर रही है। नेक्स्ट यहाँ पे है मेरी hard drive. So hard drive ये मेरी पुरानी है, नई वाली हार्ड ड्राइव नहीं है। सो आई थिंक ये जो हार्ड ड्राइव है वो पाँच साल पुरानी तो आराम से होगी। सो आप देख सकते हो यहाँ पे ये भी एवरेज परफॉर्म कर रही है। मेरे को जो हार्ड ड्राइव है वो भी टू टी बी इसमें ऐड करनी है। अभी पहले वाली आई थी, सो उसमें कुछ इशू आ गया था, सो वो चली गई थी वापस। सो अभी पुरानी वाली हार्ड ड्राइव से काम चल रहा है, बट हार्ड ड्राइव इसमें अपग्रेड करूँगा। Last but not the least यहाँ पे आती है हमारी RAM. सो कॉर्सेयर की इसमें मैं वेंजेंस यूज़ कर रहा हूँ, L P X D D R four three thousand megahertz की C sixteen two into sixteen G B, मतलब सिक्सटीन जी बी RAM है इंटू टू, सो सिक्सटीन की दो जी बी लगी हुई हैं, sorry sixteen into two, sixteen sixteen की दो रैम्स लगी हुई हैं and performing above expectations. So आप देख सकते हो सिर्फ एक हार्ड ड्राइव और एक लोकल वाली जो SSD है उसको छोड़ के सारी की सारी चीज़ें कैसा परफॉर्म कर रही हैं। एंड यहाँ पे जो मेरा Motherboard है वो है गीगाबाइट का Aorus Z390 Pro Wi-Fi। बहुत अच्छा Motherboard है यार, ऑरस के प्रोडक्ट में हमेशा रिकमेंड करूँगा लेने के लिए। ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, बट अगर स्पॉन्सर कर दें तो मज़ा आ जाएगा, प्रोडक्ट्स भी मिल जाएंगे। एंड यहाँ पे जो मैं विंडोज़ है ओरिजिनल यूज़ कर रहा हूँ, आप सामने देख सकते हो विंडोज़ 10 है प्रोफेशनल। और साथ में जो मेरा Monitor है, Monitor का तो कुछ ऐसा benchmark है वो तो यहाँ पे आया नहीं। सो Monitor जो है सैमसंग का Curved एलईडी यहाँ पे 27 इंचेस का Monitor है, वो मैं यूज़ कर रहा हूँ। अब मैंने नया Monitor भी लेने का प्लान करा है जो मैं बहुत जल्दी लूँगा, देखते हैं कब लूँगा। सो गाइज़ यही था आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा है सो वीडियो कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, एंड आप बताना मेरे को कि आपका सिस्टम कैसा परफॉर्म कर रहा है, या आप कौन सा processor यूज़ कर रहे हो, कौन सा सिस्टम यूज़ कर रहे हो, कौन सा लैपटॉप यूज़ कर रहे हो, कौन सा PC यूज़ कर रहे हो। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।